Hi friends, I hope you are enjoying my videos. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी बातों के बारे में जो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, जैसे कि रात को नाखून मत काटो, रात को झाड़ू मत मारो, अरे बिल्ली रास्ता काट गई, रुको एक मिनट। कभी आपने सोचा है कि उन सब के पीछे लॉजिक क्या है या फिर साइंटिफिक रीज़न क्या है? सबसे पहले मिथ जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है मंदिर में घंटी बजाना। मंदिर में घंटी बजने से भगवान खुश होते हैं, बट इसके पीछे का लॉजिक क्या है? मंदिर में घंटी बजाने से पॉजिटिव वाइब्रेशन होती है जो मेडिटेशन में हेल्प करती है और ये बॉडी के साथ चक्रास को एक्टिवेट भी करती है। दूसरा मिथ जो है, दरवाजे में नींबू मिर्ची लटकाना। इसके पीछे का मिथ क्या है? इससे बुरी नज़र और अपशकुन दूर होता है। अब मैं आपको बताऊंगी लॉजिक। नींबू मिर्ची में साइट्रिक एसिड होता है जो कीटनाशक का काम करता है। इससे कीड़े मकोड़े घर नहीं आते। तीसरा मिथ है शमशान से घर आने के बाद नहाना। लोग कहते हैं मरे हुए आदमी की आत्मा को शांति मिलती है और घर में सुख शांति बनी रहती है, पर इसके पीछे का लॉजिक या फिर साइंटिफिक कारण क्या है? पहले हेपेटाइटिस, स्मॉल पॉक्स जैसी जानलेवा बीमारियों का वैक्सीनेशन अवेलेबल नहीं होता था, इसलिए अंतिम संस्कार के बाद नहाया जाता था ताकि कोई बीमारी ना फैले। फोर्थ मिथ है तालाब में कॉइन फेंकने से भाग्य अच्छा होता है। अब इसके पीछे का कारण क्या है? पहले सिक्के तांबे के होते थे और तांबा अगर लंबे समय तक पानी में रहे तो उसके बैक्टीरियाज मर जाते हैं और तांबा हेल्थ के लिए एक अच्छा पोषक तत्व है। अब हम बात करेंगे पांचवें मिथ के बारे में। कहते हैं ग्रहण के समय बाहर नहीं जाना चाहिए, अन्यथा राहु का प्रभाव पड़ता है। पर इसके पीछे का लॉजिक क्या है? सूर्य ग्रहण को नंगी आंख से देखने पर रेटिना पर खतरा पहुंचता है। इससे एक्लिप्स ब्लाइंडनेस का खतरा रहता है, इसलिए सूर्य ग्रहण में बाहर जाने से रोका जाता है। पॉइंट नंबर सिक्स, शगुन में एक का सिक्का देना शुभ माना जाता है, पर इसके पीछे का लॉजिक क्या है? ज़ीरो का सिंबॉलिक मतलब अंत होता है, इसलिए किसी भी शुभ रकम को ज़ीरो से ख़त्म नहीं करते। अब बात करेंगे मिथ नंबर सात के बारे में।
इस चीज़ के लिए तो मुझे काफ़ी बार झाड़ भी पड़ी है। रात को नाखून नहीं काटना चाहिए, ऐसा करना अपशगुन माना जाता है। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है? पुराने समय में रात में बिजली ना होने के कारण अंधेरा होता था, इसलिए नेल्स काटने से हाथ कटने का डर रहता था। मिथ नंबर आठ, रात में पीपल के पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए। कहते हैं वहाँ पे भूत और आत्माएँ रहती हैं। देखिए आपने कभी? अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है? रात में पेड़ भारी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है, जो हमारी सेहत के लिए हानिकारक होती है। यही कारण था जिससे लोगों को रात को पीपल के पेड़ के नीचे नहीं जाने दिया जाता था। अब अगले पॉइंट पे जाते हैं। रात को झाड़ू मारना अपशगुन होता है। सो इसका ये कारण है, पहले के समय में बिजली नहीं होती थी और कीमती वस्तु का झाड़ू मारने से खोने का डर रहता था, इसलिए रात को झाड़ू मारना ठीक नहीं समझा जाता था ताकि आपकी कोई भी कीमती वस्तु ना खोए। पॉइंट नंबर टेन, सूरज ढलने से पहले खाना खा लेना चाहिए, नहीं तो खाना जहर बन जाता है, पॉइजन बन जाता है। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है? पहले के ज़माने में लाइट ना होने के कारण जल्दी खाना खाया जाता था ताकि उड़ने वाले जहरीले कीड़े खाने में ना चले जाएं। अब हम बात करेंगे आखिरी अपशगुन के बारे में, जो कि आपने काफ़ी बार सुनी होगी, और वो अपशगुन है बिल्ली का रास्ता काटना। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है? क्यों बिल्ली के रास्ते काटने को अपशगुन माना जाता है? पुराने टाइम पे लोग बैलगाड़ियों से ट्रैवल करते थे। बैलगाड़ियाँ जंगली इलाकों से होकर गुजरती थी। इस दौरान बैलों को बाघ, चीता, तेंदुओं की आहट दूर से ही सुनाई दे देती थी। बैल डर जाते थे और आगे नहीं बढ़ते थे, तो गाड़ी चालक अपने पीछे साथियों को भी रुकवा देता था। बाघ चीता को पुराने समय में जंगली बिल्ली भी कहा जाता था, इसलिए लोगों ने बिल्ली के रास्ता काटने पर भी रुकना शुरू कर दिया। तो दोस्तों, देखा आपने अंधविश्वास के पीछे का लॉजिक और साइंटिफिक कारण? बहुत सारी चीज़ें आज के टाइम पे रेलेवेंट भी नहीं है, तो आंख बंद करके फॉलो करने की बजाय उसके पीछे का लॉजिक जानिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा so please like my video, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी हिट कीजिए। So stay blessed, stay happy, thank you.